हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Class8th रुचिरा तृतीयः पाठः। क्या नाम है पाठ का? डिजीभारतम् मीन्स digital india. आप सब अभी जानते हैं मोदी जी digital india को कितना प्रमोट कर रहे हैं, आप तो जानते ही हैं। तो इसी के बारे में ये चैप्टर है कि digital india क्यों है हमारे लिए इम्पोर्टेंट। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए चलते हैं चैप्टर की ओर। प्रस्तुत पाठ digital india के मूल भाव को लेकर लिखा गया निबंधात्मक पाठ है। इसमें वैज्ञानिक प्रगति के उन आयामों को छुआ गया है जिनमें हम एक क्लिक द्वारा कुछ कर सक बहुत कुछ कर सकते हैं। आज इंटरनेट ने हमारे जीवन को कितना सरल बना दिया है। हम भौगोलिक दृष्टि से एक दूसरे के अत्यंत निकट आ गए हैं। इसके द्वारा जीवन के प्रत्येक क्रियाकलाप सुविधाजनक हो गए हैं। ऐसे ही भावों को यहाँ सरल संस्कृत में व्यक्त किया गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, तो जो digital india है उसी के आधार पर ये निबंधात्मक पाठ लिखा गया है कि वैज्ञानिक प्रगति मीन्स साइंटिफिक डेवलपमेंट, तो हम कितना ज़्यादा तरक्की कर चुके हैं आप वो देखिए कि एक ही बस क्लिक बटन से, एक बार क्लिक करते ही हम बहुत सारे काम कर सकते हैं। ठीक है, जैसे एक ही क्लिक पे हम किसी को कॉल लगा सकते हैं, किसी से बात कर सकते हैं, face to face video call एक ही क्लिक पे। एक ही क्लिक पर हम किसी को पैसे भेज सकते हैं या किसी से पैसे ले सकते हैं। तो बहुत कुछ है ना जो हम एक ही क्लिक पे कर सकते हैं। तो कितना आसान हो गया है सब कुछ। तो वही सब कुछ इसमें बताया गया है कि बहुत ज़्यादा इन्हीं जो क्रियाकलाप है, जो ये काम है, कितने सुविधाजनक हो गए हैं सब कुछ। अब सब कुछ हमारे लिए जैसे टिप्स पे है हमारे उंगलियों के, कि आसानी से कुछ भी कर सकते हैं। तो वही सब कुछ यहाँ पे सरल भाषा में हिंदी में व्यक्त किया गया है। तो चलिए देखते हैं क्या है इसमें। अद्य संपूर्ण विश्वे digital india इत्यस्य चर्चा श्रूयते।
आजकल पूरे विश्व में मीन्स होल वर्ल्ड में digital india यही चर्चा हमें सुनने को मिलता है। मीन्स सिर्फ ये नहीं कि इंडिया है या digital india है तो यहाँ पे सिर्फ मोदी जी और इंडिया के लोग की बात कर रहे हैं, बाहर के लोग भी digital india के बारे में बात कर रहे हैं कि हम कितना तरक्की कर रहे हैं, या सब कुछ डिजिटल को हम कितना प्रमोट कर रहे हैं, कि डिजिटलाइज्ड सब कुछ हम यूज़ कर रहे हैं। अस्य पदस्य कः भावः इति मनसि जिज्ञासा उत्पद्यते। मीन्स digital india, अब इसका क्या अर्थ है, ये मन में तो जिज्ञासा आता ही है। digital india में क्या सिर्फ यही है कि हम किसी को पैसे दें और क्या पैसे लें और किसी से फ़ोन पे बात करें और वीडियो चैट करें, बस इतना ही है? तो मन में तो क्वेश्चंस आते ही हैं। काल परिवर्तनेन सह मानवस्य आवश्यकता अपि परिवर्तते। तो समय के साथ साथ मीन्स समय के परिवर्तन से या समय के परिवर्तन से या उस परिवर्तन के साथ साथ मनुष्य के भी आवश्यकता में बहुत चेंजेस आए हैं। जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए कि पहले हम लेटर लिखा करते थे, लेटर दस दिन बारह दिन में पहुंचता था, कभी-कभी एक महीना लग जाता था। अब जहाँ दस दिन में पहुंचना होता था वहाँ अगर आठ दिन में पहुंच जाए लेटर तो हम बहुत खुश हो जाते थे। बट हमारी नीड अभी क्या है, जैसे हम किसी को कोई मैसेज सेंड कर रहे हैं या कुछ लिख रहे हैं, अगर दो मिनट नेटवर्क प्रॉब्लम आ जाए तो हम परेशान से हो जाते हैं कि पता नहीं ये मैसेज क्यों नहीं सेंड हो रहा। तो आवश्यकता भी चेंजेस आए हैं उसमें कि हम जो दस दिन का आठ दिन सोचते थे, अभी हम दो मिनट लेट, दो मिनट तो छोड़िए, हाफ मिनट भी लेट हो जाए तो हम परेशान हो जाते हैं। प्राचीन काले ज्ञानस्य आदान प्रदानं मौखिकम् आसीत्, विद्या च श्रुति परंपराया गुह्यते स्म। पुराने ज़माने में, प्राचीन काले प्राचीन समय में या पुराने ज़माने में जो ज्ञान का आदान प्रदान वो मौखिक तरीके से किया जाता है, किया जाता था। मतलब जैसे वेद, अब वेद को हम श्रुति भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि सुनकर याद करते थे। तो ज्ञान के जो आदान प्रदान था वो सब कुछ सुन के किया जाता था, तो इसलिए विद्या जो है वो श्रुति परंपरा में है, मीन्स उस वक्त था श्रुति परंपरा में, क्योंकि सुन सुनकर। तब कहाँ ये कंप्यूटर, मोबाइल्स, फोटोज़, बुक्स कुछ नहीं थे, तो सुन सुनकर सब कुछ होता था, इसीलिए उसको श्रुति परंपरा कहा गया है। अनन्तरं तालपत्रोपरि भोजपत्रोपरि च लेखन कार्यम आरब्धम। तो श्रुति परंपरा के बाद धीरे धीरे अब जब लगा, अब सबके तो स्मृति समान नहीं है। अब आप जिस पोएम को दस मिनट में याद कर सकते हो। ज़रूरी नहीं कि मैं भी उसी पोएम को दस मिनट में याद कर सकूँ, मतलब कर पाऊँ, या फिर ज़रूरी नहीं कि आप अगर उस पोएम को ज़िंदगी भर याद रख पाओ तो मैं भी उस पोएम को ज़िंदगी भर याद रख पाऊँ। तो हमारे जो स्मृति है, जो याद करने की क्षमता है, इसमें फ़र्क आता है। तो फिर ज़रूरत के साथ साथ क्या किया कि ताल पत्रों पर, भोजपत्रों पर वो सब कुछ लिखना शुरू हो गया। परवर्तिनि काले कर्गदस्य लेखन्याः च आविष्कारेण सर्वेषामेव मनोगतानां भावानां कर्गदोपरि लेखनं प्रारब्धम्। अब पहले सुन सुनकर श्रुति परंपरा से करते थे, उसके बाद तालपत्र और भोजपत्र पर होने लगे, लेकिन उसके बाद कागज़, पेपर इन्वेंट किया तो उस पर सब कुछ लिखा जाता था। मतलब अपने मन के भाव जो व्यक्त नहीं कर पाते या जो व्यक्त कर सकते हैं किसी को याद दिलाने के लिए कुछ भी, तो वो सब कुछ कागज़ पर लिखे जाने लगे। क्योंकि हम जितना समय बदल रहा है, हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारी ज़रूरतें में भी फ़र्क आ रहा है। जैसे कागज़ था, कागज़ पे लगा कि हर जगह, हर जगह मीन्स कहीं भी ले लो कि जैसे ये हो गया कि कागज़ हर जगह लेके नहीं जा सकते, तो हमें लगा कि कुछ ऐसा होना चाहिए जहाँ पे सब कुछ आ जाए, तो हम पेन ड्राइव यूज़ करने लग गए। तो कि क्या कि हमारी ज़रूरत थी पेन ड्राइव, तो हमने वो बनाया। तो ज़रूरतों के साथ साथ सब कुछ बदल रहा है। टङ्कणयन्त्रस्य आविष्कारेण तु लिखिता सामग्री टङ्किता सती बहुकालाय सुरक्षिता अतिष्ठत्। तो जब मैंने जैसे आपसे कहा कि पेपर्स तो हर जगह यूज़ करना संभव नहीं है, अब अगर आप आज कुछ लिखते हो तो पचास साल बाद क्या वो पेपर वैसे ही रहेगा? नहीं। तो हमें क्या ज़रूरत हुई कंप्यूटर की, टंकण मीन्स टाइपिंग। तो मतलब टाइप किया हुआ कुछ हो तो पचास साल बाद भी हम हाँ उसे यूज़ कर सकते हैं। तो फिर हमें ज़रूरत पड़ी टाइपर की, तो जिसमें बहुत समय तक हम सुरक्षित रख सकते हैं। वैज्ञानिक प्रविधेः प्रगति यात्रा पुनरपि अग्रे गता। तो वैज्ञानिक प्रविधि मीन्स जो साइंटिफिक स्किल्स है, जो नॉलेज है, जो अलग अलग तरीके हैं, उसमें धीरे धीरे और ज़्यादा हम उन्नति करने लगे, प्रगति पर प्रगति के रास्ते पर हम यात्रा करने लगे। अद्य सर्वाणि कार्याणि संगणक नामकेन यन्त्रेण साधितानि भवन्ति। तो आजकल जो सारे काम होते हैं वो संगणक नामक यंत्र यानी कंप्यूटर के द्वारा साधितानि भवन्ति, साधन होते हैं, मीन्स सक्सेसफुल होते हैं। समाचार पत्राणि पुस्तकानि च कंप्यूटर माध्यमेन पठ्यन्ते लिख्यन्ते च। अब जो समाचार पत्र है या पुस्तक है, मतलब कुछ भी, हमें ज़रूरी नहीं है कि हर जगह वो सब कुछ लेके चले, वो सब कुछ हम कंप्यूटर में भी पढ़ सकते हैं। अभी जैसे आप लोग कोरोना पीरियड में, पैंडमिक के टाइम पे घर पे बैठे हुए हैं, बहुत से बच्चे ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं, तो वो कैसे ले रहे हैं? ऐसे ही इन्हीं के थ्रू ले रहे हैं, कंप्यूटर के थ्रू ले रहे हैं कि टीचर सामने तो नहीं है, ना होते हुए भी टीचर सामने ही है। कर्गदोद्योगे वृक्षाणाम् उपयोगेन वृक्षाः कर्त्यन्ते स्म, परं सङ्गणकस्य अधिकाधिक प्रयोगेन वृक्षाणां कर्तने न्यूनता भविष्यति इति विश्वासः। तो पहले क्या होता था, हम पेपर पे लिखते थे तो पेपर पे लिखने के लिए हमें कितने सारे पेड़ काटने पड़ते थे। तो अभी हम कंप्यूटर पे लिखने लगे, टाइप करने लगे, तो हमारा विश्वास है कि अब जितना ज़्यादा कंप्यूटर का यूज़ होगा उतना ही हम पेड़ कम काटेंगे। ठीक है। अनेन पर्यावरण सुरक्षायाः दिशि महान उपकारो भविष्यति। इसके द्वारा पर्यावरण सुरक्षा में एक बहुत अच्छा मीन्स बेनिफिशियल है कि हाँ पर्यावरण सुरक्षा कर सकते हैं, क्योंकि हम पेड़ काटेंगे नहीं। अब काटेंगे नहीं तो क्या होगा, पर्यावरण को हम सुरक्षित कर पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपने अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कीजिए, ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। साथ में आप अगर इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, तो ये आपके हिस्ट्री में भी रहेंगे, तो आप जब भी ज़रूरत पड़ेगी आप आसानी से ढूंढ सकते हैं इस वीडियो को। अधुना आपणे वस्तुक्रयार्थं रूप्यकाणाम् अनिवार्यता नास्ति। अभी तो ये समय आ गया है कि शॉप में, दुकान में, आपन में दुकान में जाकर कुछ भी खरीदने के लिए भी पैसों की ज़रूरत नहीं है। अब अगर मैं बोल रही हूँ कि पैसों की ज़रूरत नहीं है, तब कभी दुकान में जाके ये ना हो कि सामान ले लिया और पैसे नहीं दिया। क्यों? क्योंकि आपने सुना था Rumpa Assignments में जिन्होंने इस चैप्टर को पढ़ाया उन्होंने कहा था कि अभी दुकान में वस्तु खरीदने के लिए पैसों की आवश्यकता नहीं है। तो पहले सुन लीजिए completely. Debit card, credit card इत्यादयः सर्वत्र रूप्यकाणां स्थानं गृहीतवन्तः। अब समझ गए स्टूडेंट्स कि पैसों की आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि शॉप वाले को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। पैसे देना है उनको। कैसे देना है? डेबिट कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से। अब हर जगह जैसे कहीं पे आप मान लीजिए कि कहीं सौ रुपये के आप सामान खरीदते हो और आपके पास सौ का नोट नहीं है तो आप दस दस रुपये के दस लेके जाओ, क्या पता रास्ते में खो जाए। उससे अच्छा आप डेबिट कार्ड रख लो आराम से, छोटे से जगह में कहीं पे भी अच्छे से सेफ जगह पे पॉकेट वगैरह आराम से बनवा के उसी में रख दो। तो हर जगह ज़रूरी नहीं है कि आप पैसा ही लेके जाओ। ये तो मैंने सौ रुपये की बात की, अगर आपको लाखों रुपए कहीं ले जाना है तो फिर आप समझ ही सकते हो डर डर के कहाँ तक जाओगे आप। तो उसके लिए डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड ही सही है। वित्तकोशस्य अर्थात बैंकस्य चापि सर्वाणि कार्याणि संगणकयन्त्रेण संपाद्यन्ते। तो जो बैंक के भी काम होते हैं वो भी कंप्यूटर के द्वारा ही संपादित होते हैं। बहुविधाः अनुप्रयोगाः एपीपी मुद्राहीनाय विनिमयाय कैशलेस ट्रांजैक्शन सहायकाः सन्ति। तो बहुत सारे ऐप्स भी वैसे हैं जिनकी वजह से हम कैशलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जैसे पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे और पता नहीं कितने सारे ऐप्स हैं जिनके थ्रू हम कैशलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं कि आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड लेके जाओ, अगर ये दोनों ना भी हो या इनमें से कुछ भी ना हो तो भी आप अपने फ़ोन के द्वारा, अपने फ़ोन के थ्रू आप कैशलेस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। कुत्रापि यात्रा करणीया भवेत्, रेलयान यात्रापत्रस्य वायुयान यात्रापत्रस्य अनिवार्यता अद्य नास्ति। कहीं भी आपको ट्रैवल करना है तो ट्रेन टिकट या प्लेन टिकट की आवश्यकता नहीं है। अब यहाँ पे भी वही है, अगर मैंने कहा है कि आवश्यकता नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि आप बिना टिकट के ही चले जाओ। बिना टिकट के जाओगे तो आप फंसोगे। सर्वाणि पत्राणि अस्माकं चलदूरभाषयन्त्रे ईमेल इति स्थाने सुरक्षितानि भवन्ति, यानि सन्दर्श्य वयं सौकर्येण यात्रायाः आनन्दः आनन्दं गृहीम।
तो मतलब क्या है, वही है कि ये नहीं है कि आपको टिकट लेने की ही ज़रूरत नहीं है। आप टिकट तो लीजिए, बट आपको हाथ में या साथ में पेपर लेने की ज़रूरत नहीं है। सब कुछ हमारे ईमेल में। अब चलो दूरभाष यंत्र अर्थात फ़ोन, फ़ोन के ईमेल में सब कुछ सुरक्षित है। टीटी आए या फिर एयरपोर्ट पे आपको चेकिंग के लिए दिखाना है तो आप फ़ोन निकाल के दिखा दीजिए, अलग से टिकट दिखाने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि फ़ोन में आपकी टिकट है। तो वही कहना है कि रेल के लिए या प्लेन के लिए अगर टिकट की ज़रूरत नहीं है तो मतलब ये है कि साथ में पेपर ले जाने की ज़रूरत नहीं है। तो बिना किसी टेंशन के सिर्फ एक फ़ोन ले जाकर ही आराम से आप यात्रा का आनंद उठा सकते हैं। चिकित्सालये अपि उपचारार्थं रूप्यकाणाम् आवश्यकता अद्य नानुभूयते। अब हॉस्पिटल में भी आजकल दिखाने के लिए या चेकअप के लिए पैसों की ज़रूरत नहीं है। अब पैसों की ज़रूरत नहीं है, इसका क्या मतलब है? मतलब कैश की ज़रूरत नहीं है। वेरी गुड स्टूडेंट्स, कैश की ज़रूरत नहीं है। सर्वत्र कार्ड माध्यमेन, ई बैंक माध्यमेन शुल्कं प्रदातुं शक्यते। हर जगह कार्ड के थ्रू या ई बैंकिंग के थ्रू आप पैसे दे सकते हैं, फीस भर सकते हैं। तो फिर स्टूडेंट्स, हमें पैसों की ज़रूरत तो है, बट कहीं पे भी वैसे फिज़िकली ले जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम e banking, credit card, debit card या फिर किसी ऐप के थ्रू हम पे कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कीजिए ताकि हम जब भी न्यू वीडियो अपलोड करें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आगे देखते हैं। तद्दीनं नातिदूरं यदा वयं हस्ते एकमात्रं चलदूरभाषयन्त्रमादाय सर्वाणि कार्याणि साधयितुं समर्था भविष्यामः। मीन्स वो दिन दूर नहीं है जब हाथ में हम सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन लेकर ही सारे काम कर सकेंगे। मीन्स अभी भी कुछ काम ऐसे हैं, अब कुछ काम क्या ले लीजिए, हर हॉस्पिटल में ज़रूरी नहीं है या हर शॉप में ज़रूरी नहीं है कि कैशलेस ट्रांजैक्शन के लिए वो ऑप्शन अवेलेबल हो। तो वो दिन बहुत जल्द ही आएगा जब ये इन सब के लिए कैशलेस ट्रांजैक्शन अवेलेबल हो। मीन्स हर जगह आपको कहीं पे भी फिजिकली पैसे ले जाने की ज़रूरत नहीं है, बस बैंक टू बैंक दे दीजिए, बात ख़त्म। ठीक है।
वस्त्रपुटके रूप्यकाणाम् आवश्यकता न भविष्यति। जैसा कि मैंने कहा, पॉकेट में पैसे ले जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वस्त्रपुटके पॉकेट या पॉकेट में। पासबुक, चेकबुक इत्यनयो आवश्यकता न भविष्यति। अब जैसे आपके घर में, आप सबके घर में ही होगा पासबुक, चेकबुक ये रखे होते हैं, तो इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अभी जैसे है कि हर घर में पॉसिबल नहीं है कैशलेस ट्रांजैक्शन, तो इसीलिए अभी भी पासबुक चेकबुक रखते हैं वो रिकॉर्ड रखने के लिए कि कितना कहाँ खर्चा किया, कहाँ दिया, बैलेंस कितना है। तो धीरे धीरे ऐसा भी टाइम आएगा सिर्फ मोबाइल में ही काम चल जाएगा, आपको अलग से बैंक वाले पासबुक चेकबुक देंगे ही नहीं। ठीक है। पठनार्थं पुस्तकानां समाचारपत्राणाम् अनिवार्यता समाप्त प्राय भविष्यति। पढ़ने के लिए पुस्तकों की, समाचार पत्र की जो ज़रूरतें हैं, अनिवार्यता है, मैंडेटरी जो है, वो भी ज़रूरत ख़त्म हो जाएंगे धीरे धीरे। लेखनार्थम अभ्यास पुस्तिकायाः कर्गदस्य वा नूतन ज्ञानान्वेषणार्थं शब्दकोशस्यापि आवश्यकता न भविष्यति। लिखने के लिए अभ्यास पुस्तिका अर्थात नोटबुक या फिर कुछ भी अन्वेषण करने के लिए, कुछ भी ढूंढने के लिए हमें पेपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे डिक्शनरी है, आजकल हम डिक्शनरी अभी भी यूज़ करते हैं पेपर वाली, तो ई डिक्शनरी भी अवेलेबल है हमारे पास। मतलब कि किसी भी रिसर्च वर्क के लिए भी हमें पेपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम सब कुछ फ़ोन से ही कर सकेंगे। अपरिचित मार्गस्य ज्ञानार्थं मार्गदर्शकस्य मानचित्रस्य आवश्यकतायाः अनुभूति अपि न भविष्यति। अब जैसे अभी भी आप देखते हैं मेट्रो स्टेशन में या कहीं और कि अभी भी मैप अवेलेबल है, तो धीरे धीरे ऐसे भी दिन आएंगे जब ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अभी भी जैसे आप फ़ोन पे गूगल सर्च करके, गूगल मैप यूज़ करके आप कहीं जाते हैं, अब हर कोई नहीं जा पाता है, तो वो धीरे धीरे ये जो digital india को प्रमोट किया जा रहा है, तो लोग धीरे धीरे फ़ोन को ही यूज़ करेंगे, हाथ में पेपर मैप लेके नहीं घूमेंगे। ठीक है। एतत् सर्वम् एकेनैव यन्त्रेण कर्तुं शक्यते। ये सब कुछ एक ही मशीन के द्वारा ही कर सकते हैं। शाकादि क्रयार्थम मीन्स सब्जियां खरीदने के लिए, फल क्रयार्थम फ्रूट्स खरीदने के लिए, विश्राम गृहेषु कक्षं सुनिश्चितं कर्तुं, कोई होटल वगैरह या रेस्टोरेंट वगैरह बुक करने के लिए, चिकित्सालये शुल्कं प्रदातुं, हॉस्पिटल में पैसे भरने के लिए या फीस भरने के लिए, विद्यालये महाविद्यालये चापि शुल्कं प्रदातुं, स्कूल में या कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ में फ़ीस भरने के लिए, किं बहुना दानमपि दातुं चलदूरभाषयन्त्रमेव अलम। क्या ये इन सब जगह फ़ीस भरने के लिए, मतलब फ़ीस देने के लिए फ़ोन ही काफ़ी है। डिजीभारतम् इति अस्यां दिशि वयं भारतीयाः द्रुतगत्या अग्रेसरामः। मीन्स डिजीभारत के द्वारा या डिजीभारत के थ्रू हम सब कुछ कर पाएंगे। ठीक है, कहीं पे भी। अब किसी किसी के फ़ीस तो पता नहीं कितनी होती है, अब बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, सब कुछ कैश कैसे ले जाएंगे? तो उससे बेटर है कि हम कैशलेस ट्रांजैक्शन करें। आप घर पे बैठ के ही अपने बच्चे के या अपने खुद के फ़ीस आप घर पे बैठ के भर सकते हैं। कोई टेंशन ही नहीं कि हाँ रास्ते में चोरी कर लेगा कोई, या मैं पैसे को गिरा दूंगा या गिरा दूंगी, कोई टेंशन नहीं है। तो सब कुछ digital india के थ्रू ही पॉसिबल है, डिजीभारतम् के थ्रू ही पॉसिबल है। डिजीभारतम् जो है हमारे लिए एक नई दिशा की तरह है, हम भारत के लिए, हम भारतीयों के लिए। ठीक है, तो हम धीरे धीरे ऐसे ही अग्रसर हो रहे हैं, हम मशीनों को सीख रहे हैं, जान रहे हैं। इसीलिए डिजीभारतम् या digital india इसको मोदी जी प्रमोट कर रहे हैं ज़्यादातर, या हम लोग भी कर रहे हैं, हम यूज़ भी तो ज़्यादा कर रहे हैं पहले से अभी तक। आप अपने पेरेंट्स से या फिर बड़े भाई या कोई बड़ी बहन हो तो उनसे पूछिए कि पहले आप जिस एज में हैं उस एज में जब वो लोग थे तो इतना यूज़ नहीं होता था, अभी यूज़ हो रहा है। आप जब बड़े हो जाएंगे, आप जब पेरेंट्स बनेंगे, तब और ज़्यादा यूज़ होने लगेगा। ठीक है, thank you. कोई भी डाउट हो बस आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। तो ये चैप्टर हम यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you.